Hello students, आज हम दो discuss करते हैं use of indirection operator का in multi-dimensional array देखिए क्या होता इसमें कि कभी-कभी क्या होता है कि an individual array element within a multi-dimensional array can be accessed by the repeated use of the indirection operator ठीक है, मतलब क्या हुआ कि कभी-कभी क्या होता है कि कोई अगर individual array element है जो multi-dimensional array के अंदर है, उसको हम access कर सकते हैं by the repeated use of indirection operator हलांकि ये कोई बहुत अच्छा method नहीं है However, this procedure is more awkward than the conventional method for accessing an array element लेकिन at least तब भी आपको ये आना चाहिए कि indirection operator की मदद से कैसे हम individual array element को multi-dimensional array में से access कर सकते हैं तो इसको समझने के लिए आप क्या कर सकते हैं इसको simply आप ये लिख सकते हैं यहाँ पहले तो आप लिख दीजे topic आज का indirection operator अब इसको आप एक example से समझेंगे तो आपको ज्यादा आसानी से clear हो जाएगा इसमें माल लिजे कि suppose x is a two dimensional integer array having ten rows and twenty column माल लिजे x कोई एक integer type array है जिसमें 10 row और 20 column है तो the item in row 2 and column 5 can be accessed by माल लिजे हमने क्या काज हमने का x कोई array है और कैसी है integer type और उसमें 10 row है और 20 column है clear अब माल लिजे हमें इस element को array करना हमें access करना है if we have to access element of row 2 and column 5 तो हम कैसे इसको access करेंगे या तो हम इस तरह लिख सकते हैं इसको भी x2 लिख दिया हमने और 5 लिख दिया यह काम हो गया या दूसरे तरह किसे हम इसको कैसे लिख सकते हैं दूसरे तरह हम इसको ऐसे लिख सकते हैं यह हमने लगाया pointer ठीक है फिर हमने यहां लिखा फिर पॉइंटर लगाया यहां लिखा एक्स प्लस टू प्लस फाइव इस तरह से ठीक अब दीखे यह वाला तो आपके लिए काफी फैमिली है रहा है आप आपको समझ में आ गया होगा ठीक अब सेकेंड वाले को हम एक्स प्लस टू एक्स प्लस टू है यह एक पॉइंटर है किसके लिए रो टू के लिए यह एक्स प्लस टू इसका मतलब यह पूरे रो टू की बात कर रहा है ठीक अब इसके बात क्या होगा कि तो यह एक्स प्लस टू इसके पहले एलिमेंट का इसका एड्रेस बताएगा ठीक अब उसके बात हमें चाहिए कौन सा हमें एक दो तीन चार पांच वाइगा चाहिए तो हम क्या करेंगे स्टार आफ एक्स प्लस टू तो पहले एड्रेस का हो गया फिर इसमें हम फाइड कर देंगे ठीक तो यह हो गया आपका asterisk of x plus 2 plus 5 is a pointer to element 5 तो अब ये इसका pointer हो गया पाँचपे element का ठीक और इसका जब हमें object निकालना है ये तो address हो गया ना इसका object जब हम बात करेंगे तो हम ये asterisk of फिर यहां लगा देंगे max plus 2 और plus 5 यानि अब ये asterisk लगाने से ये होगा कि इस address पे जो value है जो object है उसको ये show करेगा यानि object at that location that location का मतलब ये होगा यहां के case में row 2 और column 5 पे जो object है उसको ये indicate करेगा clear ठीक है अब इसको माल लिजए graphically इसी relationship को आपको समझाना चाहे है तो उसको आप ऐसे समझ सकते है जैसे x क्या है तो x तो पहले हमने draw किया कि ये हमारी one dimensional array हो गई ठीक है x क्या है हमारा x is a one dimensional array इस तरह and so on इसके बाद x प्लस वन क्या हो जाएगा तो अगर हम x प्लस वन की बात करेंगे तो x प्लस वन कि इसको ये हो गया फर्स्ट one dimensional array ठीक उसके बाद x प्लस वन की हम बात करेंगे ये हो जाएगा आपका second one dimensional array ये हो गया आपका second one dimensional एक्स प्लस टू की जवाब बात करेंगे कि एक्स प्लस टू क्या इंडिकेट कर रहा है एक्स प्लस टू आपका इंडिकेट करेगा third one dimensional array तो इसको आप दिखा सकते हैं ऐसे इस तरह से ये हो गया third one dimensional array ठीक है यानि ये पहला element इसमें जो हो गया ये हो गया आपका एक्स प्लस टू और एक दो तीन चार पाँच ये हो गया आपका एक दो तीन चार पाँच ये जो element हो गया आपका this one यह element हो गया आपका इसका object हम ऐसे ली सकते हैं star of x plus 2 x plus 2 plus 5 इस तरह और यह जो खाना है is division is division का address हो गया star of x plus 2 plus 5 तो इस तरह से इनमें आपस में जो relation है वो आप इस तरह से graphically भी या pictorial representation से भी आप इसको show कर सकते हैं तो इसका मतलब यह हुआ कि programs that make use of multi-dimensional arrays can be written in several different ways यानि ऐसे program जिनमे multi-dimensional array को use किया गया है उसको हम different तरीके से लिख सकते हैं और different तरीके क्या उसमें basically क्या होता है इन particular हम बात करेंगे तो there are different ways to define the array and different ways to process the individual array element तो एक ऐसा program जिसमें multi-dimensional array को हम use कर रहा है तो उस program को हम कही तरह से लिख सकते हैं इसका मतलब यह हुआ कि कई तरह में मतलब यह हुआ है कि उसके अंदर जो array use कर रही है उस array को हम different तरीके से define कर सकते हैं as well as उसके अंदर जो individual array elements है उनको भी हम different different तरीके से process कर सकते हैं इसलिए हम करते हैं कि इसी भी program को जिसमें multi-dimensional array involved है उसको हम different तरह से लिख सकते हैं the choice of one method over another is often a matter of personal preference ठीक है कि कौन सा method हम use करें और कौन सा name use करें यह depend करता है developer के या programmer के या जो program बना रहा है user के personal use पे preference पे उसको कौन सा method या कौन सा definition ज्यादा अच्छा लग रहा है या ज्यादा easy to handle है in applications involving numerical arrays it is often easier to define the arrays in conventional manner hence avoiding any possible subtitles associated with the initial memory assignment ठीक है तो generally क्या करते हैं कि essay array जिसमें numerical value involved है या ऐसी array जिसमें numerical value store की हुई है उनको handle करने के लिए हम array को conventional manner में define करते हैं तो उस conventional manner में define करने से फाइदा क्या होता है कि हम any possible subtilities को जो initial memory assignment के साथ हमें possible subtitles दी जाएंगी उसको हम avoid कर सकते हैं तो यह already यह totally depend करता है individual programmer के preference पे तो आई होग कि आपको यह clear हो गया होगा अगर कोई doubt या confusion है तो comment line में comment करके पीछिए और अगर concept clear हो रहा है तो वीडियो को share कीजे, like कीजे, channel को subscribe कीजे और notification bell को जरूर on कर दीजे ताकि next video की information आपको time से मिल सके है Thank you Thank you Thank you झाल झाल